Welcome friends in health rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Addison's disease के बारे में। एडिसन डिजीज के बारे में हम इसमें डिटेल में बात करेंगे कि इसे क्या होती है, क्यों होती है, किससे होती है, एडिसन डिजीज के क्या कारण होते हैं, क्या लक्षण होती है, एडिसन डिजीज की कौन सी जांच है, इसका क्या इलाज होता है और इसके लिए हम क्या खा सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि एडिसन डिजीज होती क्या है। तो एडिसन डिजीज का जो संबंध होता है हमारे यूरिनरी ट्रैक्ट सिस्टम होता है, मतलब हमारे जो पेशाब तंत्र है या जो मूत्र तंत्र है उससे होता है। इसमें क्या होता है, जो हमारे शरीर में जैसा आप जानते हैं दो किडनी होती हैं। किडनी के ऊपर क्या होता है, एड्रिनल ग्लैंड होता है। एड्रिनल ग्लैंड को अगर हम देखें तो ये एड्रिनल ग्लैंड जैसे ये इसकी जो आकार होता है ये इस तरीके से होता है, किडनी के जस्ट ऊपर में होता है। मतलब अगर हम अंदर से देखें एड्रिनल ग्लैंड को तो ये कैप्सूल्स, कॉर्टेक्स, ब्लड वेसल्स और मेडुला, ये इसका जो होता है रीजन्स होता है। और ये जस्ट जैसे हमने बात करी किडनी के ऊपर ही एड्रिनल ग्लैंड होता है। अब एडिसन डिजीज में क्या होता है, एडिसन डिजीज में क्या होता है कि जो जब अपने हमारे गुर्दे के ऊपर जब एड्रिनल ग्लैंड होता है, जो हार्मोन मतलब स्पेशली कॉर्टिसोल और एल्डोस्टेरोन का प्रॉपर मात्रा में उत्पादन नहीं करते हैं, मतलब ये इनका जो काम होता है एड्रिनल ग्लैंड का, कॉर्टिसोल और एल्डोस्टेरोन हार्मोन का प्रोडक्शन करना, जब ये नहीं कर पाते हैं तो ये बीमारी हो जाती है। तो इसमें क्या होता है, इसमें कॉर्टिसोल जैसा आप जानते हैं, कॉर्टिसोल क्या होता है, ये हमारे शरीर को तनाव को कम करने में मदद करता है और साथ साथ में शुगर के लेवल को कंट्रोल करने में मदद करता है और ब्लड प्रेशर को के लिए भी इम्पोर्टेंट होता है। उसके अलावा जो एल्डोस्टेरोन हार्मोन होता है ये हमारे शरीर में इलेक्ट्रोलाइट जैसे सोडियम, पोटेशियम, क्लोराइड जो होते हैं तथा तरल जो पदार्थ होते हैं उनके संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है। तो यदि किसी व्यक्ति को एडिसन डिजीज हो जाती है तो कॉर्टिसोल और एल्डोस्टेरोन का जो लेवल होता है वो अफेक्ट होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, ब्लड शुगर लेवल डिस्टर्ब हो जाता है, साथ साथ में ब्लड प्रेशर हो जाता है और स्ट्रेस वगैरह हो जाता है। उसके अलावा इलेक्ट्रोलाइट्स का जो लेवल होता है वो भी डिस्टर्ब हो जाता है। तो इसके कारण क्या होते हैं, ये जो सबसे पहला होता है ऑटो इम्यून की वजह से होता है। ऑटो इम्यून बीमारियां जो होती हैं उसकी वजह से, साथ में यदि किसी व्यक्ति को टीबी है या फंगस डिजीज है, कैंसर है, उसके अलावा जो स्टेरॉइड्स मेडिसिन लेते हैं काफ़ी लंबे समय के बाद अचानक बंद कर देते हैं, और काफ़ी बार क्या होता है ये जेनेटिक्स भी होता है। तो ये जो होते हैं इसके कारण होते हैं। इसके सिम्टम्स क्या होते हैं एडिसन डिजीज के, तो इसकी वजह से क्या होता है, त्वचा जो होती काली पड़ने लगती है, हाइपर पिगमेंटेशन हो जाता है, जैसा आप देख रहे हैं हाथ पैर जो त्वचा होती है काली रूप पड़ने लगती है, स्पेशली धूप के संपर्क में आने में। उसके अलावा जैसे हम देखें ये हाथ इस तरीके से हो जाते हैं, साथ साथ में जो मसूड़े होते हैं वो भी काले पड़ जाते हैं, हाथ अलग हो जाते हैं, त्वचा में अलग अलग जहाँ पर कालापन हो जाता है और इसकी वजह से आगे चल के वाइटनेस भी हो सकती है। काफ़ी लोगों में पाया जाता है कि उनकी जीभ वगैरह जो होती है वो भी जो होती काली हो जाती है त्वचा के साथ साथ में, तो ये त्वचा काले पड़ने की बीमारी होती है।
इसके और लक्षण क्या होते हैं? इसी ऐसे आपको थकान, कमजोरी, वजन कम होना, भूख में कमी, कम ब्लड प्रेशर, उल्टी, चिड़चिड़ापन, डिप्रेशन तथा नमक खाने की ज़्यादा इच्छा हो सकती है। तो इसकी जांच कैसे करवाएंगे? तो इसके लिए एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड करवा सकते हैं, सीरम कॉर्टिसोल टेस्ट होता है, सीरम एल्डोस्टेरोन है, एड्रेनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन है, साथ साथ में CT scan और MRI वगैरह की भी ज़रूरत इसमें पड़ सकती है। तो इसका ट्रीटमेंट क्या होता है? इसके लिए क्या होता है, कॉर्टिसोल रिप्लेसमेंट होता है। उसके अलावा जो हम स्टेरॉइड्स की बात करें, फ्लड्रोकॉर्टिसोन जो होता है, जो क्या करती है, इलेक्ट्रोलाइट्स और ब्लड प्रेशर के लेवल को मेंटेन करती है, उसका इसमें यूज़ किया जाता है यदि एल्डोस्टेरोन का लेवल लो है। साथ साथ में आप और क्या कर सकते हैं, बैलेंस डाइट लें, जिससे क्या होता है, साथ में आपका इलेक्ट्रोलाइट जो बैलेंस बना रहे। आ, उसके साथ साथ में आपको क्या करना है, गर्म मौसम या बीमारी के दौरान नमक का सेवन जो होता है आपको बढ़ाना पड़ता है इलेक्ट्रोलाइट्स की वजह से। स्ट्रेस मेंटेन करके रखनी है, साथ साथ में अपने डॉक्टर को आपको रेगुलर दिखाना है। सो, उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें। अगर क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। With this thank you very much for watching health rainbow.